हाई अवरिवन दिसे पावन चर्मा टास्ट ट्रीडिंग सेशन में निफ्टी ने फाइनली माइनिस 165 नेगेटिव में क्लोज किया है इन फेक्ट बात करें अगर FIA की बाइंग की तो FIA Friday के सेशन में भी नेट बायर ही रही है जो जादा profit booking करी वो तो DIA ने करी है अब सवाल यह आता है कि यह जो हमारा भी रिसेंटली जो फॉल आया है यहां तक तो क्या यह फॉल यह continue करेगा या फिर यह फिर फॉलासा profit booking है और यहां से वापस से एक rebound कर सकता है निफ्टी किया मैं कहूँगा broader market किसी भी index को अगर आपको analyze करना है या मैं कहूँगा chart rating करने तो कैसी करते हैं और हमने क्यों कुछ time से यहीं अटके वे थे और यह जो surprise मिला इसको हम क्यों digest नहीं कर पाये तो मैं आपको बताता हूँ और अगर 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 तक आपने हमें subscribe नहीं किया तो पहले तो वीडियो को नीचे जाएएगा subscribe button में click किजेगा ऐसा करने चाप हमें और हमारे चैनल को बहुत support करते हैं और तभी वीडियो में आगे बढ़ेगा और वीडियो अगर पसंद आती है तो like करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो यहाँ पर मैंने कुछ line draw कर रखी है यहाँ पर अगर मैं कहूंगा इसको x यह 1 है यह 1 है यह 2, 3, 4 and 5 देखे 5 के बाद तो इसने यहाँ पर आकर line ही छोड़ दिया है विच मेंस यह है Elliot Wave Theory, Elliot Wave Theory को अगर हम बात करें तो यह 90% of the time market इसी format में trade करती है और इसी format में movement करती है तो हम यहीं उम्मीद कर रहे थे that market कुछ नहीं चलो 18,800 था, 18,900 था तो 100 point या 150 point तो अराम से एक push के साथ में इतना बड़ा index ले लेता है पतर 19,000, 19,050 या 100 तक हमारा उम्मीद था, उसके बाद भी चलो खीच के हमने ये सोचा कि कोई बात नहीं, 19,200 तक जा सकता है इनफेक्ट जो analysis थी वो यहीं खतम हो गई थी हमारी, लेकिन उसने क्या किया, एक बड़ा surprise move दिया और 19,523 का high बना डाला अब ये किसी भी जो हमारे rule book में, या किसी भी chart trading में, या कोई भी tool में ये आता ही नहीं है अब यहां हुआ क्या था मैं बताता हूँ, बहुत सा ऐसे trader थे जुनको लगा कि यहां पर उनके उनसे एक rally है जो छूट गई है अब वो होगे formal का शिकार, और उस rally को catch करने के लिए वो लगातार फिक क्या करे थे, 5 करते चले जा रहे थे और उसके बाद में एक बड़ी movement को उन्होंने originate कर दिया In fact, जो हमारे जून के last week के अंदर, जब ये move चल रहा था तो article में पढ़ता रहता हूँ, कुछ famous articles हैं, कुछ जैसे हमारे पास में Goldman Sachs और इनके articles हैं, जो Indian market को लेकर आते हैं उनके articles में ये बोला जा रहा था, ये एक peer run है Peer run क्या होता है? Peer run होता है, जहांपर market को बहुत उपर तक लेकर जाया जाता है और उसके बाद में profit booking के basis पे उसको उपर से छोड़ दिया जाता है तो उनको लग रहा था कि ये peer run है and they are not investing and they are not participating in this particular rally और वो wait करेंगे थुदा सा और moment का, उसके बाद ही वो अपने जो भी cash पे बैटे हैं, उसको invest करेंगे तो हम भी यही सोच रहें कि हमने यहाँ पर अपना cash निकाल लिया था यहाँ तक आते आते मैंने 75% अपना सारा cash withdraw कर लिया था मतलब profit book कर लिया था, इससे पहले कि जतने भी हमारे पास stocks दिद दिये थे किया तक आते आते मैंने आपसे कहा भी था कि अपने या profit book कर लिजेगा उसके बाद में बहुत selective stock है मेरे पास में जिन में मैंने नई position बनाई है, जैसे jubilant food work मैंने या position बनाया मैंने, suntech reality में recently बनाया, pnb में मैंने recently अपनी position बनाई pnb कुछ ही time में देखे जब से हमने video post किया तो उसके बाद क्या भागा है pnb तो वो particular stock थे जो अभी हमारे portfolio में है, कुछ और एक दो stock है otherwise बाकिस अब stock में हम अपना profit book कर चुके हैं अब सवाल यह आता है कि यहाँ पर आते आते हमारे लिए जो यह moment है क्या यह profit booking लेकर आएगा नहीं लेकर आएगा चलि एक चीज और मैं आपको दिखाता हूँ हम क्या करते हैं, हम कुछ चीजें एक होता है जिसको कहते है Fibonacci extension, extension क्या करता है कोई भी low बनेगा, आप वहाँ पर किसको click करेंगे उसके बाद में high पर click करेंगे, retracement के basis पर लियाएंगे अगर आप इसको analysis के basis पर check करेंगे तो Fibonacci retracement भी यह कह रहा था कि आपका जो high बनेगा, that will be कहां तक चला गया हमारा, 19,482 which means 19,500 इसके बाद तो यह भी जवाब दे जाएगा कि भीया, अब और उपर मैं नहीं बता सकता, उपर की तरफ है 200 point पे इसने बताया है, बट 200 point बहुत उपर हो जाएगा यह moment तो अभी हम नहीं expect कर रहे हैं, देखेगा 200 point तो सीधा 20,000 पे जाएगा, लेकिन वो तभी बनेगा जब निफ्टी, 19,500 के उपर ट्रेड करे और उपर जाए लेकिन इसको justify कैसे कर सकते हैं, कि कम लगेगा, वो यहाँ पर है यहाँ पर जो यह निफ्टी का option chain है, और मैंने purposely क्या किया हुआ है इसको 27 जुलाई के basis पे मैंने इसको pick किया है 27 जुलाई का हमारे पास में, मैंने expiry लिया है, month end की expiry यहाँ पर notice करेंगे, यहाँ पर 19,500 के उपर इसके अंदर highest जो है, वो open interest generate हो रहा है और यह इसका highest resistance है यहाँ पर notice करें, इधर से, जैसे मैं हमेशे आपसे कहता आया हूँ इधर से, यहाँ से, यहाँ तक देखीगा negative, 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 इधर भी उपर के तरफ तो negative होई रहे है यह unwinding चल रही है, unwinding unwinding का मतलब है, कि आप जिनको लग रहा था कि market उपर जाएगा वो first चुके हैं, और वो अपना जो भी profit, loss जो भी है वो book कर रहे हैं, उसके basis पर जो भी shots बने थे, अब वो unwind किये जा रहे हैं, तो वो, जो हमारा extension के basis पर इसके उपर का जो moment है, अभी वो possible नहीं लग रहा है तो support हमारे पास कहा है, support हमारे पास में इधर ही अटका हुआ है, इसके बीच में और कल भी हम जैसे expect कर रहे थे कि nifty 19,300 को touch कर जाएगा, अगर ये level break हो गया तो nifty low कितना बनाया था, 305 का low बनाया था, if I'm not wrong plus minus एक दो point रहा होगा, अगर देखेंगे यहाँ पर nifty जो low बनाया था, 303 का low बनाता, तो 303 के low बनी चुका था, अब ये हमारे लिए जो level रहेगा, इसके नीचे अगर जाएगा, तो इसके बाद में जो direct fall आएगा, उसके basis पर चेक करते हैं, देखेंगे, यहाँ पर कुछ ऐसा नजरा आता है यहाँ पर देखेंगे, यह कुछ ऐसा देखेंगा आपको यहाँ पर हमारे पास यह 19300 का है, उसके बाद सीधा कितना रहेगा, 19150 है और then we have 1950 and then we have 18950, उसके नीचे 18850, मतलब 100 points, इसके बाद में हमारे पास में 150 points का fall आ सकता है, उसके बाद में तो 100 के multiples में ही हमारे पास सारे के सारे fall देख रहे हैं, तो हमारे लिए अब current क्या रहेगा, यह level अगर break हो जाता है, तो target आप करहेगा 19150 का और उसके नीचे जब तक nifty हमारा इस level के उपर है, यह level है, तब तक rebound के full chance है, इस level के break होने के बाद में जो beer run है, वो confirm हो जाएगा और फिर एक बड़ा fall आपको देखने को मिलेगा, अब मैं यहाँ पर एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ, यह जैसे इसको delete कर देते हैं, और अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर, अगर मुझे इसी moment पर यह चेक करना हो, कि हमारे पास में जो Elliot Wave Theory कहां कहां तक ले कर जा सकती है, तो मैं दिखाता हूँ, इस बार मैं यूज़ करूँगा तो बनाची जाएगा, उसके नीचे 450 है, और यह level है, विच मेंस, यह हमारा safe zone है, यह safe zone अगर निकल गया, तो हमारे लिए थोड़ा सा खत्रा बढ़ जाएगा, यहाँ से bounce back करेगा, तो बढ़िया बात है, और नहीं करेगा, तो समझ जाएगा, फिर जो हम बात कर रहे थे, बड़े आप उसी के according चलेंगे, और अपने stock close को अगर close रखेंगे, तो क्यों नहीं यह target हमारे लिए निकल के आएगा, और नहीं भी आता, तो जो भी profit होगा, उसको बुक कर लेंगे, तो आने वाले week के अंदर यही हमारा outlook है, और अगर मैं range की बात करूं, तो range फिलहाल हमारे पास में है, 19,500 उपर के तरफ और नीचे के तरफ 19,150 के range, इसके नीचे आप कर सकते हैं, 18,950 का range, इसको आप क्रोसा focus करेंगे, तो मतलब आइडली उपर के तरफ 19,500 नीचे के तरफ 18,950 का range है, अगर आपको कोई trade लेना है, तो यहाँ पर आप range bound आप अपना एक जिसको कहते ह कि low risk strategy बना सकते हैं, तो guys यह रहेगा हमारा आने वाले peak का या मैं कोंगा पूरे month का outlook, इसको तरफ चेंज करेंगे next weekend के उपर, जो भी हमारा, यागर सेम रहेगा तो उसको continue करेंगे, नज़र रखिएगा कि FII, जो हमारे net buyer बनगे, तो fall और ज्यादा sharp हो जाएगा, हर पास में holdings हैं, तो उनको stop loss tight करके आप trade कर सकते हैं, अभी उसका, तो को लालज मत कीजेगा, रे नहीं, यार मैं hold कर लूँगा, आज से profit मत जाने दीजे, जो profit आपके पास में है, वो आपका है, जाने के बाद तो market में चला गया, चीक है, तो guys यह रहेगा हमारा outlook और यह information आपको help करेगा, और जाने से पहले, अगर help करता है तो like और subscribe करना मत भोलेगा, मिलेंगे अगली वीडियो में, until then, take care, have a nice step up